स्त्री श्रृंगार करे कोई आपत्ति नहीं, साधु भी श्रृंगार करते हैं। चंदन का लगाया, फिर बीच में टिल्ला लगाया, ये श्रृंगार नहीं तो क्या है। जयराम जी की तिलक ऐसा हो, आईना देखकर सेटिंग करना, ये दाढ़ी वाले बाबा को भी श्रृंगार करना पड़ता है, क्या बात है, करना पड़ता नहीं है, मौज है। ये श्रृंगार किसकी याद दिलाता है? जैसे सुहागनी पति की प्रसन्नता के लिए श्रृंगार करती है, पति की प्रसन्नता के साथ साथ पति और पत्नी दोनों के स्वास्थ्य की सुरक्षा रहे, ऐसे द्रव्य श्रृंगार में काम आते थे। अभी तो केमिकलों का श्रृंगार दोनों के स्वास्थ्य की सत्यानाश करे। ऐसे साधु का श्रृंगार है कि चंदन, अभी मेरे पास समय नहीं था, फिर भी लगा के दिखा देता हूं। ये चंदन, अब ये साधु मंच पे आते ही चंदन लगा के आते। इस श्रृंगार के पीछे क्या रहस्य है कि चंदन शीतल स्वभाव है। अब बोलने से प्राण और जीवनी शक्ति ऊपर को चलेगी, मगज में गर्मी का प्रभाव ना पड़े, अग्नि तत्व, अग्नि तन मात्रा ना बढ़े, इसलिए चंदन का श्रृंगार कर दिया। बीच में इधर तिलक क्यों किया कि यहां शिव नेत्र है, मंगलकारी दृष्टि देने वाली ऊर्जा है, वो सेंसिटिव रहे। तो ये साधु का श्रृंगार, तो, तो बापूजी आप प्रवचन करते, लेकिन कई ऐसे साधु हैं जो प्रवचन नहीं करते फिर भी श्रृंगार करते। हाँ, किन्हीं का शैव श्रृंगार होता है, किनका वैष्णव श्रृंगार, और किन्हीं किन्हीं का वक्ता ढंग का श्रृंगार। तो श्रृंगार भी भिन्न भिन्न होते हैं। आपके मन से ही आप जन्म मरण के चक्कर में जाते हैं और मन से ही मुक्ति मिलती है। आपका मन कल्पवृक्ष है। मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। बंधन और मुक्ति का कारण मन है। यही मन देवता बनाएगा अगर सात्विक जीवन में रहा तो। कीट पतंग पिशाच आदि योनि में अथवा तो नरकों में ले जाएगा अगर तामस की प्रधानता हुई तो। तो आपका आत्मा तो शाश्वत है, जैसे आकाश सर्वत्र है, ऐसे शिव स्वरूप परब्रह्म परमात्मा सर्वत्र है। उसके साथ जुड़ा हुआ ये मन, मनीराम, मन से जुड़ी बुद्धि, और इन दोनों से जुड़े पांच प्राण, पांच कर्म इंद्रिय, पांच ज्ञान इंद्रिय। तो ज्ञान इंद्रियों को ज्ञान तन मात्राएं बोलते हैं।
तो ये सब एक साथ में सूक्ष्मतम होते और सत्रह का झुंड इसको बोलते जीवात्मा। तो जीवात्मा में चैतन्य तो जहाँ आकाश जाता, जहाँ घड़ा जाएगा आकाश वहाँ है। ऐसे आप जहाँ भी गए, सूक्ष्म शरीर जहाँ भी जाएगा, स्थूल शरीर जहाँ भी जाएगा तो भूताकाश साथ में है। ऐसे सूक्ष्म शरीर जहाँ जाता है वहाँ चित्ताकाश साथ में। आकाश तीन प्रकार के होते। इन आँखों से जो ये पोला दिख रहा है, नील वर्ण दिख रहा है, इसे भूताकाश कहते हैं। इससे भी ज़्यादा सूक्ष्म जहाँ से तुम्हारी मनोवृत्ति, बुद्धिवृत्ति उत्पन्न होती है, सुख दुख का अनुभव करने वाली, वो चित्ताकाश है। भूताकाश तो आँख से दिखता है, चित्ताकाश नहीं दिखता, आपको भी नहीं दिखता। आपके चित्त में दो मिनट के बाद कौन सा संकल्प आएगा आप बताओ तो हम आपके चेले बन जाएँगे। जयराम जी की। दो मिनट के बाद आपके मन में कौन सा विचार आएगा आपको पता नहीं। हाँ, अगर आप चिदाकाश में पहुँच जाए तो आप अपने मन की और दूसरों के मन की बता सकते कि दस दिन के बाद ये ऐसा होने वाला है, दो दिन के बाद ये करेगा, पाँच दिन के बाद ये ऐसा करेगा, फलाना ऐसा करेगा। अथवा ज्ञातज्ञ चिदाकाश में रहते हैं, बाबा जी वो फलाना साधु बड़ा एकांत में रहता है और बड़ा तपस्या करता है। बोले देखते रहना, वो भीड़ में भी जाएगा, तपस्या छोड़ेगा, खूब गाड़ियों में घूमेगा। बोले बाबा जी कैसे का कि हमको लगता है ऐसा, और सचमुच उसका वैसा हुआ। तो वो चिदाकाश में है। तो भूताकाश से सूक्ष्म चित्ताकाश, चित्ताकाश से परम सूक्ष्म है चिदाकाश। तो जैसे ये भूताकाश में सारे मकान, घर, मनुष्य सब भूताकाश में है, तो जैसे घड़ा इस आकाश में है तो आकाश के आगे घड़ा क्या सा छोटा सा है। तो ये भूताकाश में घड़ा है और घड़े में भूताकाश। ऐसे ही भूताकाश में चिदाकाश परमात्मा है। जैसे घड़े आकाश में घड़ा, ऐसे ही चिदाकाश स्वरूप पर ब्रह्म में तुम्हारा भूताकाश, और भूताकाश में लिए तुम्हारे लोक लोकांतर है। तो परमात्मा कितने सूक्ष्मतम हुए। भूताकाश तो थोड़ा दिखता भी है, शब्द गुणकम आकाशम द्वेधा नित्य अनित्याश्च।
नित्या कारण रूपा, अनित्या कार्य रूपा। है तो महाप्रलय में ये भी चट हो जाता है, लेकिन नित्य रहता है। तो अब एकदम ऊंचाई पे आप चले गए, थोड़ा आपको ले आते हैं आपके पास। जहां आदमी का मन होता है वहीं वो होता है। जैसा मन होता है वैसा आदमी कहा जाता है। कोई सज्जन कहा जाता है, कोई बीच का बनिया टाइप कहा जाता है, कोई स्वार्थी कहा जाता है, बुद्धू कहा जाता है, ये कहा जाता है। ये सारे मन बुद्धि के उतार चढ़ाव के कारण दिखता है। तो आपके मन मनीराम का क्या मसाला है उसको जान लो। तो पांच भूत है, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश। इन पांचों भूतों की पांच तन मात्राएं होती है। पृथ्वी तन मात्रा, आपका मन जब पृथ्वी तन मात्रा से जुड़ा रहता है, पृथ्वी तत्व बाहर का नहीं, तन मात्रा अत्यंत सूक्ष्म होती। जब मन पृथ्वी तन मात्रा से जुड़ता है तो उसके दो प्रकार बनते। पृथ्वी तन मात्रा से एक तो जैसे बालू के कण है बिखरा हुआ, और दूसरा चट्टान किनारे। जैसे बालू के कणों से टिल्ले के टिल्ले बन जाते और दो दिन के बाद वह टिल्ले उड़कर दूसरी जगह पहुंच जाते। तो पृथ्वी तन मात्रा से मन जुड़ा तो अगर कोई संकल्प है, कोई व्रत है, कोई नियम है तो आपका मन दृढ़ होगा। अगर जीवन में कोई संकल्प, व्रत, नियम नहीं है तो जो आया सो खा लिया, जो आया सो कर लिया, जो आया सो भोग लिया, तो मन तुच्छ बालू के कणों की नाई, जरा सा सुख दुख मान अपमान, जरा सा इधर उधर के धक्के में मन उड़ता रहेगा, बिखरता रहेगा। जब मन में पृथ्वी तन मात्रा का जोर होता है तो या तो अडिग या तो अत्यंत तुच्छ। स्कंद पुराण ब्रह्मखंड ब्रह्मोत्तर खंड का चौथवा अध्याय पहला श्लोक। शिवो गुरु शिवो देवः शिवो बंधु शरीरिणाम शिव आत्मा शिवो जीव शिवाद अन्यात न किंचित। भगवान शिव व आत्मदेव, वही शिव गुरु है, शिव ही देवता है, वो चिदाकाश, समझ गए? भूताकाश, चित्ताकाश, चिदाकाश, चिदाकाश ही शिव, सबको ठोर देने वाला।
तो भगवान शिव ही गुरु है, शिव ही देवता है, शिव ही प्राणियों के बंधु हैं, शिव ही आत्मा है और शिव ही जीव है। शिव से भिन्न दूसरा कुछ नहीं। तो उस चिदाकाश की सत्ता से भूताकाश, चिदाकाश की सत्ता से महतत्व, महतत्व की सत्ता से प्रकृति, प्रकृति की सत्ता से पाँच भूत, और पाँच भूतों की ये तन्मात्रा है, और वो तन्मात्रा आपके मन से जुड़ी। पृथ्वी तन्मात्रा आई तो उसके दो भाग हो गए, या तो अत्यंत बालू की नाई आपका मन इधर उधर होता है कभी, और कभी कभी आपका मन चट्टान की नाई अड़ जाता है तो अड़ जाता है। माई भी अड़ गई तो अड़ गई, और डर गई तो डर गई। भाइयों में भी कभी ऐसे ही होता है, अड़ गए तो अड़ गए और चल दिए तो चल दिए। तब समझना चाहिए कि पृथ्वी तन्मात्रा का प्रभाव में मन है। फिर होती है जल तन्मात्रा। जल तन्मात्रा में का स्वभाव क्या है? जल तन्मात्रा का स्वभाव है स्नेह। आपके हर्ष के आँसू आते हैं, स्नेह से हृदय द्रवित होता है, पिघलता है। तो इस समय आपका मन पृथ्वी तन्मात्रा से हटकर जल तन्मात्रा में है, तभी आप स्नेह और द्रव्यता पिघलम का एहसास करते हैं। स्नेह भी दो प्रकार का होता है, एक अंतरस्थ स्नेह और दूसरा बाह्य स्नेह। किसी लवरे को, लवरी को या किसी चीज वस्तु को देखा, उसके लिए स्नेह आया और उसके पीछे ललक लगी, वो आपको बांधने वाला होगा। और परमात्मा की महिमा, परमात्मा का जप, परमात्मा की प्रीति के लिए कर्म करते करते आपको समाज रूपी देवता के लिए स्नेह है, गुरु रूपी प्रकाशक के लिए स्नेह है, सच्चिदानंद प्रभु के लिए स्नेह है, तो वो आपको प्रभुमय बना देगा, ईश्वर से एक कर देगा। कितना ऊँची उपलब्धि है। स्नेह आप कर सकते हैं, लेकिन आप नश्वर को कर रहे कि शाश्वत को, मन को आप मोड़ सकते। बाहर के स्नेह, बाहर की वस्तुओं में जो आसक्ति है, स्नेह बढ़ता है, आसक्ति होती है, वो बांधती है। अपने जीवन में त्याग का सामर्थ्य होना चाहिए। एक दिन ऐसा आएगा कि प्रिय से प्रिय पत्नी, प्रिय से प्रिय पति, प्रिय से प्रिय धन, प्रिय से प्रिय जो भी कहलाने वाले, उसको आप छोड़ना ही पड़ेगा। अरे प्रिय से प्रिय शरीर होता है, पत्नी से भी ज्यादा अपना शरीर प्रिय होता है, पति से भी अपना ज्यादा शरीर प्रिय होता है। कई दृष्टांत है। लवर लवरी दोनों आत्महत्या करके मरेंगे। जब आत्महत्या की दाहकता आई तो लवरी भाग गई, लवर जल के मर गया, लवर डूब के मर गया। ऐसे दृष्टांत हमने देखे सुने।
तो अपना शरीर प्रिय है और ये शरीर भी छोड़ना पड़ेगा। तो जितना शरीर में स्नेह होगा उतना मृत्यु का भय और छटपटाट और दोबारा भटकना पड़ेगा प्रेत की नाई उस शरीर में घुसने को। तो जब शरीर जैसे का भी त्याग करना है तो आपके जीवन में त्याग का सामर्थ्य है कि नहीं? इसलिए पर्वों में व्रत कर दो। भोजन तो प्रिय है, कोई निर्जला एकादशी रखते तो जल तो प्रिय है प्राणों के लिए, निर्जला एकादशी। भगवान ने कहा कि मैं दान से, यज्ञ से, तप से, होम से इतना प्रसन्न नहीं होता हूं जितना व्रत से प्रसन्न होता हूं। कि आपके अंदर त्याग का सामर्थ्य व्रत से आएगा। अभी की जो सीजन है वसंत ऋतु है, सर्दियों में जो खाया पचाया उसका जो कफ की प्रधानता से बना रहा कुछ नाड़ियों में, वो द्रवित होगा, थोड़ा पिघलेगा सूर्य के तीखे किरण, वो जठरा में आएगा। व्रत रखोगे तो उस इतने सारे ऊर्जा को पचाने का समय मिलेगा जठरा को, नहीं तो वो वो पचेगा नहीं, रूप पर ठांसते जाओगे तो फिर शरीर टूटेगा, बुखार आएगा। बुखार को दबाने के लिए गोलियां खाई तो वो फिर कफ सूखेगा, कैंसर बनेगा, लीवर खराब करेगा, किडनी खराब करेगा। तो व्रतों के पीछे बड़ा ऊंचा रहस्य है। व्रत रखने वाले पर मैं विशेष प्रसन्न होता हूं कि शरीर तो प्रसन्न रहेगा, शरीर तो स्वस्थ बनेगा, साथ साथ में आपका मन पृथ्वी तन्मात्रा, जल तन्मात्रा, तेज तन्मात्रा, वायु तन्मात्रा से उठ के एकदम आकाश तन्मात्रा में पहुंच जाएगा। तो पृथ्वी से जल उत्तम, जल से तेज उत्तम, तेज से वायु उत्तम, वायु से आकाश उत्तम। तो जल से स्नेह, द्रव्यता, पिघलान। स्नेह अगर नश्वर चीजों में है तो वो दुख देगा। स्नेह अगर शाश्वत अपने आत्मा शिव में है, परमात्मा में है, अपने मन के चंचल होने और दृढ़ होने को जानने वाले में स्नेह है दृष्टा में, तो आप बाजी जीत लोगे मुक्त होने की। ऐसे ही जल में जो द्रव्यता है, स्नेह है, तो वो उसमें मन होता है, उस तन मात्रा में तो मन ऐसा है, तो मन ऐसा होता है, हम स्नेह कर रहे हैं ये तो जानते हो, मन से जुड़कर नहीं, जल तन मात्रा की द्रव्यता से मन में स्नेह आया। अब जिसके प्रति स्नेह आया उसकी बात से कुछ अड़ गए तो फिर उसके प्रति उब भी तो आती है, तो उब का भी साक्षी है, स्नेह का साक्षी है, वो चिदाकाशस्वरूप परमात्मा मेरा आत्मा है। उधर का स्नेह मुड़ गया तो आप साक्षात्कार के राज्य मार्ग पे आ गए, बहुत सरल हो गया।
नहीं तो बचपन में कई चीजों को, वस्तुओं को, व्यक्तियों को स्नेह किया, अब वो खिलौने कहाँ है? लेकिन स्नेह करने का जल तन मात्रा तो है, और उसी से तुम्हारा मन कभी कहीं स्नेह करता है, कभी कहीं से उबता है। तो उसके उबान को और स्नेह को भी तो देखने वाला कोई है। जो देख रहा है उसमें अगर स्नेह मुड़ मुड़ जाए तो मन ब्रह्म रूप हो जाएगा, शिव रूप होगा, गुरु रूप हो जाएगा। तीसरा है तेजस तत्व। तेजस तत्व से चित्त में राग पैदा होता है, ललित वृत्ति पैदा होती है। फिर वो राग नश्वर में करो तो काम, कामिनी से करो तो कामी, धन से करो तो लोभी, परिवार से करो तो मोही, पद से और शरीर से करो तो अहंकारी बन जाते हो। लेकिन वही राग अगर ललित वृत्ति से राग को देखने वाले से ही राग आ जाए तो राग को देखने वाले से आपका राग आपको जोड़ देगा। मन में कितनी शक्तियां छुपी है, कितने सद्गुण छुपे, केवल मोड़ने की कला की बलिहारी। चौथा है वायु तत्व। अच्छा, तो तेज तत्व से अगर आपका तेज तत्व सात्विक है तो प्रकाश दिखेगा, बुद्धिमत्ता रहेगी। अगर राजसी है तो ललित वृत्ति आएगी। अगर तामसी है तो तेज तत्व के प्रभाव से मन में क्रोध आता है। जब मन में क्रोध आए तो समझ लेना कि तेज तत्व का तमस है। अब इसको मैं सत्ता दूं चाहे इसको देखूं। समझो गाड़ी खड्डे में जा रही है, अब एक्सीलेटर दूं या ब्रेक मारूं मेरे हाथ की बात है, अथवा मोड़ दूं मेरे हाथ की बात है। तो जब गुस्सा आए तो आप उस गुस्से को तेज तत्व का असर मन पे हुआ है, उसको देखने वाला चिदाकाश मेरा परमात्मा मेरे साथ, इतना सोचो तो गुस्सा आपका खून खराब नहीं करेगा। महाशनो महावैरी, भगवान ने कहा महाशत्रु है, महावैरी है। काम एष क्रोध, ये रजोगुण से उत्पन्न होते है, रजस मिश्रित तमः। अगर वायु तत्व, वायु तन मात्रा में आपका मन जुड़ा है तो वायु चंचल है, आपके मन में चंचल वृत्ति उत्पन्न होगी। तो चंचल वृत्ति को उत्पन्न तो हुआ ही देखा, लेकिन लंबा श्वास लेके दीर्घ जप किया, हरि ओम।
तो वायु तत्व की रिधम बन जाएगी तो मन की चंचलता तो थोड़ी रहेगी, लेकिन रिधम सात्विक हो जाएगी तो नुकसान नहीं करेगी। फिर पांचवा है आकाश तन्मात्रा से आप जुड़ते हो। मन जब आकाश तन्मात्रा से जुड़ता है तो उसे शोक होता है। जैसे आकाश शून्य है, ऐसे तमस, आकाश तत्व की तमस तन्मात्रा से मन शोक में शून्य हो गया अथवा मूर्छित हो गए, तभी भी आप जिंदे हैं, मन भी है लेकिन मूर्छित हो गया क्योंकि आकाश का रजस में सो गया है। लेकिन आकाश तत्व का चिंतन करते चिदाकाश का मन शांत हो गया तो आप योगी पुरुष हो गए। कितनी ऊंची बात है। स्वस्थ पुरुष की पहचान है कि कष्ट सहने का उसमें सामर्थ्य, त्याग का सामर्थ्य, अपमान पचाने का सामर्थ्य, मान पचाने का सामर्थ्य। बुद्धिमान पुरुष की पहचान है कि कब किससे जुड़ना, कब हाथ बढ़ाना और कब हाथ अपना प्रवृत्ति से समेट लेना और कहां अपना हाथ लंबा करना। एक घटित घटना है, अखंडानंद महाराज ने कही। केंद्रीय ऑफिसर, वरिष्ठ अधिकारी पंजाब गए तो चेकिंग करते, बातचीत करते एक अपने अपने विभाग के सरदार ने पूछ लिया कि साहब गवर्नमेंट वही दी वही और असा सारे मुलाजिम हाँ, तो आपका इतना ज्यादा पगार और हम लोगों का इतना कम सैलरी क्यों है? तो उस महाराष्ट्र के केंद्रीय ऑफिसर ने कहा कि भाई कब क्या करना और क्या न करना, कब पसारना पैर और कब समेट लेना, ये बुद्धिमत्ता का काम है। बोले तो हम कोई बुद्धू हैं कि? बोले नहीं, हम ऐसा नहीं कहते, लेकिन कोई हर एक का अपनी अपनी योग्यता होती। अच्छा मैं अभी समझाता हूं, देखो तुम भी हमारी ऑफिस के ही तो हो, हमारे डिपार्टमेंट के, आप जितनी ताकत हो सरदार जी, पूरी ताकत लगाकर मैं मेज पे हाथ रखता हूं और आप गुस्सा मारो, ठोसा मारो। सरदार ने कहा सत श्री अकाल, ये तो हो सकता है। उसने भी अपना पंजाब के गेहूं खाए थे। जय बजरंग। उठाकर जोरों से गुस्सा ऐसा मारा कि पूरी ताकत लगा दी।
गुस्सा तो मेज पे पड़े, उसके हाथ पे गिरे, उसके पहले ऑफिसर ने हाथ खींच लिया और सरदार का हाथ गुस्सा की चोट से ऐसा हो गया कि आप कल्पना करिए। कुचला हुआ भुट्टा, वो भुट्टा मतलब ये वो नहीं, उसको बोलते हैं बैंगन, बैंगन उबला हुआ बैंगन दबोच दिया तो क्या हाल हो जाए बेचारे का, ऐसा हो गया। तो ऑफिसर चुपचाप देखता रहा। सरदार ने कहा ये की किता तुझे? बोले मैं तुमको प्रैक्टिकल बता रहा था कि कब हाथ उठा लेना और कहाँ हाथ थमाए रखना, कहाँ पैर पसारने और कहाँ से पैर खींच लेने, कहाँ हाथ पसारना, उसकी मौके पे जो निर्णय करने की शक्ति है उसी की कीमत होती, उसी से पगार ज्यादा होता है। तो आपका हमारा मन भी सरदार जैसी गलती ना करे। कब संसार में मन लगे और कब संसार से मन हट जाए। उस सरदार को तो एक बार बेचारे को चोट लगी हाथ पे, हम लोग तो दिन रात चोटें खाते रहते हैं। क्यों चोटें खाते? कि हमारा हाथ हटता ही नहीं। लवरी तो चली गई, प्रियतम तो चला गया, लेकिन मेरे तेरे बिना भी क्या जीना, धन चला गया, तेरे बिना हम कंगाल हो गए। तो ये जो स्नेह धन में है, शरीर में है, वस्तुओं में है, उस स्नेह के हाथ को समेटने का बल नहीं है तो न जाने कितने जन्मों तक ये जीव चोटे खाता रहेगा। कब कहाँ मन लगाना, कब कहाँ से हटाना, और मन में इन पांच तन मात्राओं का प्रभाव से अदल बदल होती है, उसको देखने वाला कैसा प्यारा है। अब वो मेरा आत्मा होके बैठा है। आपने शिव जी का दर्शन कर लिया, नहीं तो शिव जी के धाम में आप पहुंच गए। अपने निश्चय के अनुसार कर्म को कार्यान्वित करने का सामर्थ्य आना चाहिए, कष्ट सहने का सामर्थ्य आना चाहिए, त्याग का सामर्थ्य आना चाहिए, मन को दिशा निर्देश देने का सामर्थ्य आना चाहिए। ऐसे नहीं कि मन को जो अच्छा लगे वो करने लग जाए, तो कीट पतंग का मन भी ऐसे करता है। कुत्ते ने जलेबी देखी, उसको हाँ, लाड़ गिर गई, पूंछ हिला रहा, डंडा देखा तो पूंछ दब गया। तो हमने भी ऐसा ही किया तो हमने क्या उन्नति की, क्या बहादुरी की, साधारण कुत्ते से, साधारण कीट पतंग से। हम मनुष्य है जो मन से अपने ऊंचे में ऊंचे संबंध के साथ जुड़ सके, इसका नाम है मनुष्य।
कीट पतंग और पशु ऊंचे परब्रह्म परमात्मा का ज्ञान समझ नहीं सकता और अपना मन लगा नहीं सकता। लेकिन महापुरुष अथवा तो मनुष्य अगर सत्संग मिलता है तो महान में महान परब्रह्म परमात्मा पुरुष से अपना मन लगाकर महापुरुष हो जाता है। तो कईयों का मन सैलानी मन होता है, जहां देगा बस ये ले लो, ये खा ले, ये कर ले। अमेरिका में जाते हैं स्टोर में, खरीदना कुछ है लेकिन कई वैरायटियां देख के कुछ कुछ का कुछ ले आते हैं, सैलानी मन की पहचान। बाजार में गए कुछ लेने को लेकिन और भी कुछ उठा के ले आए, सैलानी मन। मुस्तकिल मन, जो जो आदेश दिया वही करे। अरे कई अंग्रेजों ने और कई दूसरे लोगों ने कुत्तों को मुस्तकिल मन वाला बना दिया। एक अंग्रेज बांके बिहारी का दर्शन करने गया और उसने जूता उतार जूता उतार के कुत्ते को कहा, वो कुत्ता वहां से हिले नहीं। तो जब कुत्ते का मन मुस्तकिल हो सकता है तो अपना मन शैलानी कब तक रखे? दूर है नहीं, टिके टिकाए मिले मिलाए। जैसे आपका शरीर का अंग आपसे अभिन्न है, ऐसे आपसे वो परमात्मा शिव अभिन्न है। ऐसी कौन सी जगह है शरीर की जहां आप नहीं हो? पूरे शरीर में आप हैं। ऐसे पूरे ब्रह्मांड में वो चिदाकाश है और ब्रह्मांडों के पार भी। तो आपके यहाँ भी सभी इन तन्मात्राओं में भी उसी की चेतना है। इसीलिए कहते हैं कि पाप से बचो, पापी से, पाप से घृणा करो, पापी से नहीं, क्योंकि पापी की गहराई में तो वो चैतन्य है, कभी वो बदल सकता है। और कई ऐसे भयंकर पापी भी बदल गए तो महान आत्मा बन गए, क्योंकि जीव का असली स्वरूप तो महान आत्मा से ही स्फुरित होता है। ये विकार पाप तो आगंतुक है, और पाप और विकार गलतियां आती है। अगर सावधान रहे तो उन गलतियों को निकाले तो शुद्ध हो जाए, लेकिन गलतियों के द्वारा जो मजा आता है वो मजा लेता रहे और समझाने वाले गुरु की बात का उल्टा अर्थ ले तो और गलतियां करे, गिरे और पतन का महापतन। फिर उस कुत्ते ने कहा कि इस ब्राह्मण को किसी मठ का मंदिर का किसी कहीं गद्दीपति बना दो। तो राम जी ने कहा, तुम तो बोलते हो तेरे को आकारण लात मारी और तू नाले में गिरा, तो इसको सजा देने के लिए तेरे से पूछता हूँ, तू बोलता है किसी मठ मंदिर का इसको गद्दीपति बना दो। बोले प्रभु अगले जन्म में मैं भी ऐसे गद्दीपति था, माल खाया पुजवाया, अभी मैं ये दुर्दशा भोग रहा हूँ। मानपुरी है जहर की, खाए सो मर जाए, चाह उसी की राखता वो भी अति दुख पाए, मैं दुख पा रहा हूं कुत्ते की योनि में। मुफ्त का खाना सत्यानाश जाना, अगर सत्संग संयम साधन नहीं है तो बोझा चढ़ता है धर्म का सिर पर, मान देने वाले आपके पुण्य ले जाएंगे। हाँ, तो वही पुण्य ले जाएंगे, इस इस डर से आप सत्कर्म न करो, लेकिन पुण्य पाप परमात्मा के चरणों में करके आप सबकी भलाई के लिए सत्कर्म करो और अपनी औकात के अनुसार करो, तो आपका मन खुशामद से सुखी हो रहा है तो आप जल तन मात्रा के स्नेह गुण में बाहर फंसे। अगर आपका मन ध्यान भजन से और सेवा से खुश होता है तो आप जल तन मात्रा के स्नेह गुण में अंतर्मुख हो रहे। मानपुड़ी है जहर की, बाहर ले जाएगी। हाँ, जब तक इन पांचों तन्मात्राओं के प्रभाव से अपने को पृथक नहीं जाना, नहीं मन को किया, तब तक खतरे से खाली नहीं। तुम्हारी पूजा और तुम्हारी वाहवाही और तुम्हारे चमचों का सुविधा है। तो ये तो जब तक गुरुत्व आकर्षण नियम के चीज पार नहीं जाती तब तक गिरने का डर रहता है। ऐसे ही इन पांच तन्मात्रा और तीन गुणों के प्रभाव से आप अपने पार स्वरूप को नहीं जानते तब तक सावधान रहना पड़ता है। बहुत ऊंची समझ की जरूरत है, ऊंचे त्याग की जरूरत है, ऊंचे ज्ञान की जरूरत है। तुम्हारी गति मति तुम ही जानी, नानक दास सदा कुर्बानी। इतनी ऊंचाई को छुए गुरु नानक, फिर भी कहते नानक दास। वो जो पूजवाता और यूं आशीर्वाद करता उसको दास कहने को कहेगा, लेकिन नानक जी ने तो हृदय पूर्वक कहा होगा। नारायण हरि नारायण हरि। अच्छा, तो भगवान शिव जी का वचन फिर से उच्चारण करो। शिवो गुरः शिवो देवः शिवो गुरः
शिवो देवः
शिवो बंधु शरीरिणाम
शिवो बंधु शरीरिणाम
शिव आत्मा शिवो जीवः शिव
शिव आत्मा शिवो जीवः
शिवाद अन्य न किंचित, शिवाद अन्य न किंचित।
शिवात्
कितने ऊंचे पुराणों की ऊंची समझ है। वो चिदाकाश स्वरूप पर ब्रह्म पर ब्रह्म परमात्मा शिव बोलते वो गुरु के रूप में भी मैं ही हूं चिदाकाश। भगवान शिव गुरु है, शिव देवता है, शिव ही प्राणियों के बंधु है। सभी प्राणियों के अंदर चिदाकाश स्वरूप शिव ही तो बंधु है। स्नेह आता है जाता है, क्रोध आता है जाता है, दृढ़ता आती है जाती है, मूर्छा आती है जाती है, लेकिन वो तो सदा रहता है। शरीर आता है जाता है, फिर भी वो बंधु रूप में चिदाकाश तो सर्वत्र अपने साथ है। सहोदर भी साथ नहीं, पत्नी भी साथ नहीं, शरीर भी साथ नहीं रहता, फिर भी वो चिदाकाश स्वरूप बंधुओं का बंधु साथ। कितनी ऊंची समझ है पुराणों की। प्राणियों के बंधु हैं, शिव ही आत्मा है और शिव ही जीव है, क्योंकि शरीर को और इन तन मात्राओं को मिलाकर सुखी रहने की, जीने की वासना है तो जीव हो गया। शिव से भिन्न दूसरा कुछ नहीं है। लो, जैसे शक्कर के खिलौने, शक्कर का खिलौना बना हाथी, उस पे बैठा राजा और आसपास में दूसरे लोग खिलौने शहनाई बजा रहे हैं। शहनाई वाले के शहनाई को जरा चबा लो स्वाद खांड का, और राजा का हाथ तोड़कर, उंगली तोड़कर मुंह में डालो तो स्वाद खांड का। हाथी की सूंड को जरा चखो तो और उसकी पूंछ को चखो तो स्वाद खांड का। और राजा साहब को थप्पड़ मार के उसका कान खींच के उसका टुकड़ा मुंह में डालो तो स्वाद खांड का आएगा। सब खांड ही खांड है। ऐसे ही सब एक चिदाकाश स्वरूप ईश्वर ईश्वर है। ये खाली आकृतियां भिन्न भिन्न दिखती है। इस प्रकार का चिंतन करने वाले का मन शत्रु के प्रति उद्विग्न नहीं और मित्र में आसक्त नहीं। शत्रु और मित्र की गहराई में अपने चिदानंद रूपा शिवो हम शिवो। इससे बड़ा उपदेश तो हम जानते नहीं। और मुझे तो लगता है कि इतना उपदेश अगर पच जाए और आत्मसात कर ले तो देवता तुम्हारा दीदार करके अपना भाग्य बनाने को भी तत्पर हो जाएंगे। गंधर्व, किन्नर, यक्ष, ये ऐसा ऊंचा भगवान शिव तत्व का ज्ञान है। ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनः वदितमस्तु मा विद्विषावहै।
करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै।
ओम शांति शांति शांति।